नमस्ते, मैं अविनाश आप सबका टाइम Angle Trading चैनल में स्वागत करता हूँ। लास्ट वीक में banknifty ने एक्चुअली डाउन मूव ही दिया है, लेकिन कल के दिन में थोड़ा सा बेस बनाते हुए हमको दिखाई दिया, तो अगले वीक में शायद हम अप मूव देख सकते हैं और वो अप मूव आएगी तो कितनी आएगी ये हमको देखना है। अभी जैसे कि यहाँ पे कल के दिन में अगर हम लोग देखते हैं तो मैं देख रहा था कि लो के नीचे लो कोई बनता है क्या, तो यहाँ पे जो लास्ट लो बना था उसके नीचे ये लो बना नहीं है, तो ये लो नहीं बना तो ये इसका ये हाई का टाइम एंगल जो है वो क्रॉस होने के बाद बाय नहीं बनता है। तो सेकंड हाई जो है ये फर्स्ट हाई बनता है और ये सेकंड हाई, तो ये फर्स्ट हाई सेकंड हाई का टाइम एंगल जब क्रॉस हो जाएगा तब हमारा बाय बनेगा। तो ये जो लेवल है वो 46,760 आ जाती है। तो forty seven thousand, uh, 46,760 के ऊपर हमको एक banknifty में इंट्राडे का बाय बनेगा। अब ये जब बाय बनेगा तो इसका टारगेट क्या रहेगा, तो इसका टारगेट जो रहेगा फर्स्ट टारगेट ये छोटा सा रहेगा 46,921, ओके। इसके बाद सेकंड टारगेट जो रहेगा वो आपका यहाँ पे आ जाएगा 46, यहाँ पे भी आप पकड़ सकते हो 46,250 से लेके 350 पकड़ लीजिए। तो दो, अ, फोर्टी सेवन थ्री टू फिफ्टी से लेके फोर्टी सेवन थ्री फिफ्टी ये एक अपर जोन हमको मिल सकता है, जहाँ पे ये दो टारगेट पॉसिबल टारगेट है। और अगर यहाँ से भी एक अच्छी मूव अगर ऊपर में दिखाई दी तो फिर हमारा टारगेट जो रहेगा वो अराउंड 47,800 के आसपास हमको दिखाई देगा। लेकिन जो टॉप से डाउनवर्ड एंगल आया हुआ है वो यहाँ पे अपना काम करते हुए दिखेगा। पहली बात तो ये टॉप से भी, मतलब ये टॉप से भी जो आएगा वो भी काम करते हुए दिखेगा, और वो जो है वो करीबन आपको 47,400 के रेंज में आएगा। तो 47,400 मतलब वो जो मैंने 350 250 का जो रेंज बोला है वही लेवल पे ये टाइम एंगल काम करेगा। और ये टाइम एंगल अगर आपका क्रॉस हो जाता है तो ऊपर का लेवल 47,800 या तो उसके ऊपर का अगर हम लोग यहाँ का टाइम एंगल देखते हैं, टॉप से जो डाउनवर्ड एंगल आया हुआ है वो अगर देखते हैं तो 47,630 ये दो ये टारगेट रहेगा। तो ऑल इन ऑल मैं सिर्फ इतना ही बोल रहा हूँ कि अपमूव हमारे लिए आ, हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और अगर एक अच्छा टारगेट देखते हैं तो 47,400 तक का एक टारगेट आ सकता है, जो हमको यहाँ से करीबन हज़ार पॉइंट ऊपर है। और अगर वहाँ से ऊपर आया तो 47,800 तक का टारगेट हम लोग देख सकते हैं। अगर ये नीचे के साइड में बॉटम टूट गया तो फिर हमको एक अच्छा नीचे के साइड में मूव दिख सकता है, और वो जो मूव रहेगा वो फर्स्ट टारगेट जो रहेगा वो करीबन 46,135 के आसपास रहेगा। उसके बाद आपको 45,800, उसके बाद 45,400, तो ये नीचे के तीन लेवल आपको दिखाई देंगे जो आपको banknifty में नीचे के साइड में दिख सकते हैं। अगर मैं आपको थोड़ा सा बड़ा पिक्चर दिखाऊं तो आपको ये दिखेगा कि जो बॉटम से मैंने टाइम एंगल डाला हुआ है वो टाइम एंगल, और यहाँ से मैं जब ये ये थोड़ा सा हटा देता हूँ मैं, ये एक चैनल बना हुआ है, ये चैनल में आपको अपर एंड और लोअर एंड दिख रहा है, और ये चैनल में banknifty प्ले कर रही है। तो मोस्ट प्रोबेबली ये चैनल कंटिन्यू होते हुए दिखेगा, और ये चैनल जब ब्रेक होएगा तब 47,544 जब ब्रेक होएगा तब चैनल का अपर एंड हमारे लिए पॉसिबल है। और ये आ, अगर हम लोग ऐसे भी देखते हैं तो यहाँ पे भी आप देखते हो कि जब भी एक टॉप से देखिए ये टॉप क्रॉस किया, यहाँ से ये टॉप क्रॉस किया, टॉप से डाउनवर्ड एंगल आया, वो क्रॉस किया, ऊपर गया, वही डाउनवर्ड एंगल को रिटेस्ट किया, वापस यहाँ ये टॉप से जो मैंने डाउनवर्ड एंगल डाला है वो ऊपर गया, वहाँ से ये अगेन ये डाउनवर्ड एंगल को रिटेस्ट कर रहा है और ऊपर जा सकता है। और जब यहाँ से ये ऊपर जाएगा तो पॉसिबल टारगेट हमारा 48,700, 49,000 तक का रहेगा, जो ऑल टाइम हाई के ऊपर है। लेकिन यहाँ पे एक, एक सिनारियो अभी भी बनने का बाकी रह सकता है कि लो के नीचे लो बनाया और फिर वापस ये ऊपर आ गया, तो यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी रह सकती है नीचे आके वापस ऊपर जाने की, तो उसको हम डिनाई नहीं कर सकते।
तो 46,100 से लेके 46,000 जो ये है वो बहुत क्रूशल रहेगा। वो जब तक ब्रेक नहीं होता है तब तक हमको कोई ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। और ऊपर की साइड में जैसे ही forty six, forty seven thousand six hundred अगर क्रॉस हो जाता है तो हमको बड़ी तेज़ी के लिए रेडी रहना है। अब ये मैंने banknifty के बारे में बता दिया, Nifty के बारे में आपको बता देता हूँ। Nifty के बारे में अगर हम लोग देखते हैं तो 15 मिनट का चार्ट का जो अगर हम लोग देख रहे हैं तो ये मैंने डाला हुआ है बॉटम से, जो रिसेंट बॉटम हुआ था 21,114, वहाँ से जो मैंने ये time angle, upward time angle डाला है वहाँ पे ये प्ले कर रही है। और ये अगेन मैं आपको जैसे वहाँ पे चैनल बताया वैसे ही यहाँ पे भी चैनल बता रहा हूँ। एवरी हाई से अगर मैं टाइम एंगल डालता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे कि ये हाई क्रॉस हुआ, मैंने ये डाला, इसके बाद अगर ये हाई से मैंने ये डाला, ये हाई से मैंने डाला, तो अभी आप देखेंगे कि जैसे ये हाई से मैंने ये डाला हुआ क्रॉस हुआ, नीचे आके वापस ऊपर गया, लेकिन बाद में यहाँ पे ब्रेक नहीं हुआ, वो क्रॉस हुआ, वापस यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया, वापस वो क्रॉस हुआ, यहाँ पे अभी सपोर्ट ले रहा है। तो Nifty में Nifty में बॉटम टूटना नहीं चाहिए, 21,900 से 850 का जो जोन है वो टूटना नहीं चाहिए। अगर वो तोड़े बिना अगर Nifty ऊपर आ जाती है तो हमको अपर एंड देखने में मिल सकता है। और अगर इसके बाद ऊपर आने के बाद ये जो लेवल है 21,400, वो जब तक क्रॉस नहीं होती है, 21,380, 400, ये लेवल जब तक क्रॉस नहीं होती है तब तक हमको ऊपर का टारगेट मिलेगा नहीं। सॉरी, 22,400 ऊपर का टारगेट, ऊपर का टारगेट फिर हमको 22,800 से 900 के बीच में मिल सकता है। तो मैं अभी वेरी ऑप्टिमेट, ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि हमको ऊपर की मूवमेंट मिल सकती है। मिड कैप साइड और स्मॉल कैप में अलग कहानी है, उसका थोड़ा सा हमको अलग से स्टडी करना पड़ेगा। लेकिन फ़िलहाल Nifty और banknifty में मैं, मुझे लग रहा है कि ये अप मूव हमको मिलेगी। नीचे के साइड में अगर हम लोग देखते हैं तो अगर Nifty नीचे के साइड में ब्रेक हो जाती है तो 21,900 या 21,850 टूटती है तो नीचे के साइड में 21,500 और 400 का एक टारगेट हमको देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे Nifty में मैंने आपको बता दिया कि क्या होगा। ऊपर की साइड में अगर हम लोग देखते हैं तो इंट्राडे में कल Nifty में एक छोटा सा बाय सिग्नल हमको जनरेट होते हुए दिखा था। ये थोड़ा सा मैं आपको पाँच मिनट में लेके जाता हूँ।
यहाँ पे देखिए ये लो के नीचे ये लो मारा था और ये लो के नीचे भी ये लो थोड़ा सा मार्जिनली मारा था। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, ये ये लो जो है इक्कीस हज़ार नौ सौ चौंतीस है और ये लो जो है इक्कीस हज़ार नौ सौ इकतीस है। तो यहाँ से अगर आप देखते हो, मैंने टाइम एंगल अगर यहाँ पे डाला तो यहाँ पे एक बाय सिग्नल जनरेट हुआ था और वो बाय सिग्नल अभी इंटैक्ट है। जब तक ये, अभी देखिए ये ये कैंडल फर्स्ट कैंडल है क्रॉस हुई और वो जब तक उसका लो नहीं टूटता है तब तक वो सेल सिग्नल आ, मतलब क्लियर कट देगा नहीं। तो उस हिसाब से अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं तो एक सेकेंड, तो यहाँ पे ये जो लेवल है ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है 21,970 और 21,970 जब तक टूटा नहीं तब तक ये बाय सिग्नल इंटैक्ट रहता है। तो ये इस हिसाब से अगर हम लोग देखते हैं तो Nifty में बाय सिग्नल इंटैक्ट है और वो शायद हमको लगता है कि ऊपर की तरफ मूवमेंट लेके जाने के लिए कैपेबल है। और अगर Nifty यहाँ से नीचे आती है तो और थोड़ा सा फिर हमको तो 21,900 के आसपास सपोर्ट मिलते हुए दिखेगा। यहाँ पे साइडवेज फिर जोन चा, चालू हो जाएगा। तो मैं मैं इतना ही बोलूँगा, अगर ये लो टूटा 21,900 टूटा तो 21,850 तक एक सपोर्ट मिलेगा। लेकिन वहाँ से अगर ये ऊपर आता है तो 21,250 270 के ऊपर हमको एक सॉरी बाईस हज़ार दो सौ पचास दो सौ सत्तर के ऊपर हमको बड़ी मूव देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे अभी समझो यहाँ से ये ऊपर निकला है तो अभी आपको एक नियर बाय टारगेट जो रहेगा वो बाईस हज़ार दो सौ का एक टारगेट रहेगा। इसके बाद इसका टारगेट जो रहेगा बाईस हज़ार दो सौ पचास और उसके बाद अगर हम लोग देखते हैं तो Nifty का नया टारगेट जो आएगा फिर वो बाईस हज़ार पाँच सौ पच्चीस के आसपास आएगा। तो आ, अगर हम लोग देखते हैं तो Nifty banknifty का चैनल में प्ले कर रही है और मेरे हिसाब से ये अच्छे लेवल पे है और ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ की मैंने लेवल बताई हुई है। तो मेरे ख्याल से तो थोड़ा पॉजिटिव मूव नेक्स्ट वीक में हम लोग देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और subscribe कीजिए। जय हिंद, थैंक यू.